अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Tamanna's kitchen. तो आज हम लेके आए हैं फ्रेंड्स कोफ्ते अंडे आलू का सालन। तो फ्रेंड्स इसको आप लोग, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए फ्रेंड्स, और ज़रूर ज़रूर ट्राई भी करिए, इसको बनाइए घर में। तो फ्रेंड्स हमने ले लिया आधा किलो कीमा, रूखा कीमा। अब हमने इसमें लेंगे भुना हुआ बेसन और ये हमारे स्पाइसेस हैं। हल्दी एक चम्मच एक चम्मच लाल मिर्च दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक और गरम मसाला पाउडर। तो फ्रेंड्स हमने दो बार में कीमे को पीस लिया है, महीन सा बारीक सा पीस लेंगे हम। अब हमने कीमा पीस लिया है, उसमें हमने डाल दिया अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच और सारे स्पाइसेस हमने जो आपको मेंशन करें वो, और हमने एक अनियन, दो हरी मिर्चें और ख़ूब सारा हरा धनिया हमने फाइन चॉप कर लिया और बेसन, भुना हुआ बेसन हमने इसमें डाल के और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें बेसन नहीं डालें तो आप चन, भुने हुए चने भी डाल सकते हैं। और मेरे मेरे चैनल पे एक कबाब का वीडियो अपलोड है, आप जाके उसमें देख सकते हैं, वो खाली कबाब और आलू का है। अब हम इसमें अंडे आलू कबाब बना रहे हैं तो रेसिपी तो मसाले तो सारे सेम हैं, बस थोड़ा सा बनाने का तरीका अलग है, जो कि आप देख लें। हमने अच्छे से कीमे को मिक्स कर लिया और कोफ्ते हमने सब तैयार करके रख लिया और हमने अंडे भी बॉईल करके रखे हैं, बॉईल करके छील के रखे हैं और ये हमारा मसा, ग्रेवी का मसाले हैं। हमने आलू भी छील के धो के रखे हैं, अंडे भी छील लिए हैं। हमने एक प्याज चॉप करी है और कसूरी मेथी और ये हमारे स्पाइसेस अदरक लहसुन का पेस्ट। हमने जो कोफ्ते बॉल्स बना के रखे हैं, अभी हम इसको फ्राई करेंगे। हमने कढ़ाई में अच्छा खासा तेल ले लिया है, उसको हमने अच्छे से गर्म कर लिया है, उसमें हम कोफ्तों को तल लेंगे। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स, और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए फ्रेंड्स। इसको हम चलाएँगे नहीं जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए, इसको हम अच्छे से हिलाते रहेंगे। जब कलर चेंज हो जाए तो हम इसको पलट लेंगे। अब उसी तेल में हमने अंडों को भी फ्राई कर लेना है। अब जो बचा हुआ तेल है फ्रेंड्स, उसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। उसी तेल में हमने प्याज को हमने पिंक पिंक कर लेना है, सॉफ्ट कर लेना है यानी, और उसमें हमने डाल दिया है कसूरी मेथी। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको हम अच्छे से भून लेंगे, इसकी रॉ स्मेल निकल जाए।
अब हमने जो मेंशन करे हैं आपको मिर्च मसाले, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। दो चम्मच धनिया, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच नमक। ये सब चीज़ें हमने अच्छे से भून ली। थोड़ा सा पानी डाल के हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे कोफ्तों को और बड़े प्यार से इसको हम चला लेंगे ताकि वो फूटे नहीं और ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा हम इसमें शोरबा करेंगे और हम डाल देंगे इसमें आलू। शोरबा आपके ऊपर है फ्रेंड्स, आप अगर चावल से सर्व कर, सर्व करें तो इसमें अच्छा खासा शोरबा कर सकते हैं, वरना आप रोटी से सर्व करें तो थोड़ा सा हल्का फुल्का सा शोरबा कर सकते हैं। अब हम इसमें दो सीटी लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारे आलू भी गल चुके हैं। अब हम डाल देंगे इसमें फ्राई करे हुए एग और गार्निश कर देंगे हम इसे हरा धनिया और गरम मसाला पाउडर से। तो फ्रेंड्स हमारा ये अंडे आलू कोफ्ते तैयार हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग भी ज़रूर बनाएं इसे घर में, बहुत ही इजीली और बहुत ही मज़े के लगते हैं और बनाने में भी कोई परेशानी नहीं है। थोड़ा सा टाइम लगता है बस, मगर बन के बहुत अच्छे तैयार हो जाते हैं ये और बहुत ही मज़ा आता है इसे खाने में। ज़ीरा, ख़ास तौर से इसे ज़ीरा राइस के साथ या रोटी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स कितने मज़े के लग रहे हैं, देखने में जितने मज़े के लग रहे हैं वो खाने में उतने ही टेस्टी है। और जो चीज़ आँखों को अच्छी लगती है वो ज़ाहिर सी बात है वो खाने में भी बहुत ही मज़े की होती है। और तो फ्रेंड्स मुझे दुआओं में याद रखिए और मेरी रेसिपी को एक लाइक तो फ्रेंड्स मेरी मेहनत को और मेरी रेसिपी को लाइक बनता है फ्रेंड्स, मुझे लाइक ज़रूर दीजिए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।